इस वीडियो में हम जानेंगे कि चर और अचर का जोड़ किस तरह से बनाया जाता है। इसमें हम बिल्कुल ज़ीरो लेवल से समझेंगे, यानी कि एकदम शुरुआत से समझेंगे, ताकि किसी को समझने में कोई भी दिक्कत प्रॉब्लम ना हो। आपने कभी भी चर और अचर का भी नाम नहीं सुने होंगे तो भी कोई बात नहीं, इस वीडियो को अंत तक देखिए। अंत में आप कितना भी बड़ा चर और अचर का जोड़ बनाना जान जाएंगे। तो चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। तो इससे पहले हम जान लेते हैं कि चर किसे कहते हैं और अचर किसे कहते हैं, तभी तो समझने में आसानी होगी ना। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि चर किसे कहते हैं। इसको भी समझना बहुत आसान है। तो समझिए चर क्या है। तो जो चर होता है वह होता है ए से लेकर जेड तक की कोई भी संख्या, यानी कि ए से लेकर जेड तक की जो सारी संख्या होती है, ए बी सी डी कितना होता है, छब्बीस गो होता है ना, तो ए से लेकर जेड तक वो सभी संख्या चर में आती हैं। और इसको चर क्यों कहते हैं? इसलिए इसको चर कहते हैं कि इसके जो मान होता है वह निश्चित नहीं होता है, यानी कि बदलता रहता है। यानी कि एक्स वाई जेड पी क्यू ये सब कौन सी संख्या है, चर संख्या है, इसका मान बदलता रहता है। और देखिए किस तरह से बदलता है, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर फोर एक्स लिखा है, ठीक, तो यहाँ पर देखिए किस तरह से इसका मान बदल जाएगा। यदि हम एक्स के जगह पर एक रखेंगे, यहाँ पर एक्स है तो इसके जगह पर हम एक रखेंगे तो हो जाएगा चार गुणे एक बराबर चार। यदि इस तरह से रहता है चार एक्स और कोई भी चिन्ह नहीं दिया रहता है तो हम समझते हैं कि गुणा का चिन्ह है, ठीक, यानी कि इसके अंदर गुणा का चिन्ह छुपा रहता है। तो यहाँ पर हो गया चार गुणे एक बराबर चार, और यहीं पर हमने रख दिया तीन, तो इस बार हो जा रहा है एक्स के जगह पर हमने तीन रखा तो बारह हो जा रहा है। यानी कि हमने क्या देखा कि एक्स का मान जो है बदलता रहता है, यानी कि चर का मान बदलता रहता है। और चर वाली संख्या क्या होती है, वो होती है ए बी सी डी की संख्या, ठीक। यहाँ तक समझ में आया कि चर वाली संख्या किसको कहते हैं, ए बी सी डी वाली संख्या को चर कहते हैं। यानी कि फोर एक्स है, ये चर वाली संख्या है क्योंकि यह ए बी सी डी वाली संख्या के साथ जुड़ा है। और यहीं जब छूटा रहता ना चार, तो इसको अचर कहते हैं, यानी कि गिनती की संख्या को अचर कहते हैं। अब गिनती में कोई भी संख्या हो सकता है, एक से लेकर अनंत तक हो सकता है, ठीक। तो इसको अचर कहते हैं। अचर वो वह संख्या को कहते हैं जिसका मान कभी भी नहीं बदलता है, ठीक।
और चर वह संख्या को कहते हैं जिसका मान बदलता रहता है। अब हम समझते हैं कि इसका जोड़ किस तरह से बनाया जाता है। देखिए यहाँ पर हमने लिखा दो एक्स प्लस वाई, ठीक, और हमने यहाँ पर लिखा एक्स प्लस टू वाई। अब इसी को हमें जोड़ना है, क्या करना है, जोड़ना है। चलिए हम जोड़ कर देखते हैं। इसको जोड़ना भी बहुत आसान है। तो देखिए क्या होता है, जो एक लेखा संख्या है ना एक जाति का, उसको एक साथ जोड़ते हैं, ठीक। तो देखिए यह जो है y है और इसमें है और इसमें भी y है, तो y वाले को हम एक साथ जोड़ेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर कोई भी संख्या नहीं है तो एक y है, ठीक, और यहाँ पर दो है तो यहाँ पर दो y है, तो एक y और दो y मिलकर कितना y हो गया, तीन y। तो हम यहाँ पर लिखेंगे तीन वाई यानी कि थ्री वाई, प्लस जोड़ का चिन्ह है तो जोड़ का चिन्ह। और यहाँ पर भी देखिए यहाँ पर दो एक्स हैं और यहाँ पर एक एक्स है, यहाँ यानी कि यहाँ पर दो गो एक्स हैं और यहाँ पर एक गो एक्स है, तो दो गो और एक गो मिलकर कितना होता है, तीन होता है। तो इसलिए हमने यहाँ पर लिखा थ्री एक्स हो गया इसका जोड़। कितना आसान है, है ना, बहुत सिंपल। और उदाहरण लेकर देखते हैं। देखिए जैसे में इस बार हमने ले लिया दो एक्स प्लस तीन एक्स, ठीक, नहीं पहले एक और छोटा सा उदाहरण लेते हैं, दो एक्स प्लस थ्री वाई, ठीक, और यहाँ पर हमने ले लिया पाँच एक्स प्लस फोर वाई। अब इसको हम लोग जोड़ते हैं, इसको भी जोड़ना बहुत आसान है। देखिए यहाँ पर थ्री वाई है और यहाँ पर फोर वाई है, ठीक, तो तीन और चार मिलकर इसको y को अभी छोड़ दीजिए, मान लीजिए कि y है ही नहीं, ठीक, तो इस तरह का तो जोड़ हमें आता ही है, तीन और चार जोड़ेंगे तो सात आएगा, तो हम सात यहाँ पर लिख देंगे और y को हटाए थे तो फिर यहाँ पर लाकर सटा देंगे तो यहाँ पर y हो गया, ठीक, और फिर यहाँ पर जोड़ का चिन्ह, और फिर इसी तरह अभी y को x को हटा देते हैं तो x को हटाएंगे तो कितना हो गया, दो प्लस पाँच हो गया, इसका जोड़ तो आता ही है तो यहाँ पर होता है सात, और यहाँ पर भी हो गया सात, और इस एक्स को हटाए थे तो फिर यहाँ पर सटा देते हैं तो क्या हो गया सात एक्स, तो हमारा जोड़ आया कितना, सात एक्स प्लस सात वाई। तो इसी तरह से चर और अचर का जोड़ किया जाता है। अब थोड़ा सा लेवल को हाई करते हैं और देखते हैं कि क्या होता है। देखिए जब हमने रखा पाँच एक्स प्लस Two y plus three x plus four y. अब यहाँ पर समझिए, यदि इस तरह से दे देगा, ये कहीं लाइन में सभी को दे दिया, हम लोग तो इस तरह से देखे थे, तो इसको कैसे बनाएंगे। देखिए इसमें भी कुछ नहीं करना है, जो एक जाति का है ना उसको एक जगह पर कर कीजिए। तो देखो पाँच है और एक है, इसको लिखे हमने, और फिर इसके जाति का कौन सा है इसमें ढूंढिए, इसमें तीन है। क्यों तीन है इसी के जाति का? क्योंकि इसमें भी एक लगा हुआ है। तो यहाँ पर हमने लिख दिया थ्री एक्स और प्लस है, प्लस का चिन्ह दे देते हैं। एक्स जाति वाले को हमने लिख दिया। अब हमें देखना है कि अब वाई जाति वाले को लिखना है, यानी कि जिस जिसके साथ वाई लगा है उसको एक साथ लिख देना है। तो यहाँ पर है टू वाई और नीचे इसके लिख देंगे फोर वाई, यानी कि हमने क्या किया, इस तरह रहेगा तो बनाने के लिए हमने एक्स वाले को एक साथ किया और वाई वाले को एक साथ किया, ठीक। तो यहाँ पर हो जाएगा। और यहाँ पर मैंने कहा ना इसमें कोई घबराना नहीं है, वाई एक्स कुछ कोई भी हो देकर सिंपली इसको एक साथ सरिया दिए। अब अब क्या करना है, इसको जोड़ देना है। अंक को जोड़ेंगे, यहाँ पर दो वाई है, यहाँ पर फोर वाई है, दो वाई और फोर वाई मिलकर कितना हो गया सिक्स वाई, यानी कि छः वाई। तो यहाँ पर हमने लिख दिया सिक्स वाई और प्लस का चिन्ह है तो प्लस, और यहाँ पर पाँच वाई है और तीन नहीं पाँच एक्स है और तीन एक्स है, इसको हम जोड़ेंगे तो कितना आएगा आठ एक्स आएगा। तो हमने लिख दिया आठ एक्स, ठीक। हमारा जोड़ बनकर तैयार हो गया। यदि आप लोगों का मन कर रहा होगा कि नहीं हम इस तरह से नहीं लिखेंगे, यदि सीधे दिया है तो हम सीधे ही जोड़ेंगे, तो उसका भी उपाय है। कुछ मत कीजिए, इसको एक जगह लिख दीजिए। देखिए जैसे हैं पाँच एक्स हैं, अब दूसरा लाइन में क्या कीजिएगा, इस यहाँ पर बराबर देकर यहाँ पर एक्स वाले को ढूंढ कर लाइए, खोजिए एक्स वाला कौन है, यहाँ पर है थ्री एक्स लुकाया है, तो इसको हम यहाँ पर लाए थ्री एक्स, ठीक। और फिर इसको हम एक साथ कर देते हैं प्लस, अब किसको हमें खोजना है, वाई वाले को, तो यहाँ पर लिख दिए two y plus four y इस तरह से। अब हमें क्या करना है, इन दोनों को एक साथ जोड़ देना है। तो पाँच एक्स प्लस थ्री एक्स कितना हो गया आठ एक्स, और प्लस का चिन्ह, और यहाँ पर चार दो छः, तो आ गया छः एक्स, आ गया हमारा आंसर। तो इसी तरह से चर और अचर का जोड़ बनाया जाता है।